नमस्कार, मैं NIDHI RATAN और आप देख रहे हैं national dastak। आज की ये तारीख इतिहास के पन्नों में हमेशा के लिए दर्ज हो गई। जी हाँ, आज ही के दिन अयोध्या में राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा को किस तरीके से सफल बनाया गया और हमारे देश के प्रधानमंत्री ने इस कार्यक्रम में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया है। कहीं ना कहीं इसके साथ साथ दूसरी तस्वीरें भी हैं जो सोशल मीडिया पे लोग लगातार जारी कर रहे हैं कि किस तरीके से एक विशेष समुदाय के प्रति नफरत फैलाने का काम किया जा रहा है और सांप्रदायिक दंगों को बढ़ावा देने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि चुनाव नजदीक है और कैसे देश में हिंसा को बढ़ाने की कोशिश की जा रही है। ये तस्वीरें आप देखिए, ये तस्वीरें यूपी के अयोध्या की, किस तरीके से हिंदू पुजारी परमहंस आचार्य ने मुगल शासक बाबर का पुतला जलाया। ये वही आचार्य परमहंस है जो बात-बात पर गर्दन काटने, जुबान काटने की फरमान जारी करते रहते हैं। दिल्ली के पूर्व सोशल जस्टिस मंत्री राजेंद्र पाल गौतम, इसके साथ साथ उदयनिधि स्टालिन, स्वामी प्रसाद मौर्य और बिहार के पूर्व शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर को भी ये लोग चेतावनी दे चुके हैं, धमकी दे चुके हैं। कहते हैं कि इनकी गर्दन लाने पे आपको 50 लाख, 30 लाख, 20 लाख जैसी रकम दी जाएगी, इन लोगों की गर्दन जो कोई लेकर आएगा, क्योंकि ये तमाम लोग वो लोग हैं जो पाखंडवाद पे, जातिवाद पर खुलकर विरोध करते हैं। किस तरीके से लोग मनु व्यवस्था को कायम रखना चाहते हैं और सोचिए मुसलमान कॉलोनियों में जा जाकर जेएसआर के नारे लगा रहे हैं, पिस्टल से गोलियां चला रहे हैं और ये अपने आप को कहते हैं कि हम राष्ट्र के रक्षक हैं, हम देश के रक्षक हैं, हम धर्म के रक्षक हैं। क्या धर्म हमें यही सिखाता है कि हम दूसरे समुदाय के लोगों को डराकर, धमकाकर, उनसे जबरन जेएसआर के नारे लगवाएं, उनके साथ मारपीट करें, उनके साथ गाली गलौज करें? सोचिए किस तरीके से लगातार ये तस्वीरें अलग-अलग लोकेशन की मैं आपको खबरें बताऊंगी कि किस तरीके से जेएसआर के नारों के साथ-साथ तमाम लोगों ने भगवा झंडे को हाथ में लेकर गुंडागर्दी करी है। बिहार के सिवान में मुसलमानों के खिलाफ आपत्तिजनक गाने का इस्तेमाल करते हुए हिंदुत्ववादी, सोचिए अश्लील गाने के साथ साथ जेएसआर के नारे लगाते हुए वहां के लोगों ने मुस्लिम मोहल्लों में जाकर गुंडागर्दी की और दंगा करने के लिए उत्साया। इसके साथ आचार्य परमहंस ने भी मुगल शासक बाबर का आज पुतला जलाया अयोध्या में। ये बड़ी खबर है कि मुसलमानों की भावनाओं का क्या, क्योंकि संविधान तो सबको आजादी देता है कि सब कोई अपने सम्मान के साथ, अपनी धार्मिक भावनाओं के साथ, आस्थाओं के साथ शांतिपूर्ण तरीके से इस देश में कोई भी कार्यक्रम सफल तरीके से, शांतिपूर्ण तरीके से मना सकता है। लेकिन सोचिए ऐसे लोगों को हिम्मत कहाँ से मिलती है? ये लोग मुसलमानों को किस तरीके से धमकाने का काम कर रहे हैं, ये गंभीरता का विषय है, क्योंकि आज मुसलमानों की बारी है, कल दलितों की बारी होगी, फिर आदिवासियों की बारी होगी, फिर ओबीसी समाज की बारी होगी, क्योंकि ये आप ही के बच्चे, ये हमारे तुम्हारे परिवार के ही बच्चे हैं जिनके हाथ में कलम होनी चाहिए, आज उनके हाथ में डंडे और झंडे। मुंबई के वीडियो की क्लिप आप देखिए, ऐतिहासिक बाबरी मस्जिद को नष्ट करके बनाए गए एक हिंदू मंदिर के जश्न के दौरान मीरा रोड पे विवाद हुआ, HINDU-MUSLIM आपस में दो समुदाय के लोगों में झड़प भी हुई। योजनाबद्ध तरीके से हिंदुओं ने किया दंगा फसाद, हिंदुओं द्वारा आपत्तिजनक नारे के बाद दंगे का आरोप। तमाम तरीके के लोग जो हैं दंगाई और गुंडई पे उतर आए हैं। JSR के नारों के साथ साथ कैसे भगवाकरण किया जा रहा है, क्या यही है राम राज्य? क्या इसी राम राज्य की कल्पना करते थे भगवान श्री राम कि जिसमें तमाम लोगों को डराया धमका कर रखा जाए? दिल्ली में किस तरीके से मस्जिद के सामने हिंदू धार्मिक रैली के दौरान एक शर्मा नाम का हिंदू युवक मस्जिद की ओर इशारा करता हुआ रील्स बना रहा है और सोशल मीडिया पे अपलोड कर रहा है और भड़काऊ बयानबाजी के साथ साथ हरकतें भी कर रहा है। महाराष्ट्र के रावेर जिले में किस तरह के मस्जिद के सामने हिंदू राष्ट्र के बैनर के साथ जय श्री राम के नारे लगे और जुलूस निकाले गए। और सोचिए, चर्च पर जबरन झंडे लगाए जा रहे हैं। मध्य प्रदेश के जबुआ का यह वीडियो है कि किस तरीके से लोग चर्च पर जाकर भी भगवा लहराने की कोशिश कर रहे हैं। आज श्री राम अगर ये तस्वीरें देख रहे होंगे भारत की तो किस तरीके से आहत हो रहे होंगे, किस तरीके से दुखी हो रहे होंगे, हताश हो रहे होंगे, निराश हो रहे होंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं हमने समाज से, इस देश से खुशहाल शांति को कहीं ना कहीं भंग कर दिया और हम धर्म की आड़ में इस तरीके से खो गए हैं कि हम अपने भाई के खून के प्यासे हो गए हैं। गुजरात के खेरालू में मुस्लिम इलाकों में हिंदुओं ने किया पथराव, जान बचाने के लिए मुसलमानों ने भी चलाया पत्थर। RamMandir को लेकर यात्रा निकाली गई थी, तलवारें भी लहराई गई। फिर मुस्लिम इलाकों में तांडव और पथराव हुआ। खबर है कि मामला सिर्फ मुसलमानों के खिलाफ ही दर्ज हुआ। अगर आप इस देश में मुसलमान हैं, दलित हैं, ओबीसी हैं, शेड्यूल ट्राइब समाज से आते हैं तो आप ही को ही उल्टा फंसाया जाएगा। आप अपने खिलाफ हो रहे अत्याचारों के खिलाफ जाकर रिपोर्ट भी दर्ज नहीं करा सकते, क्योंकि ये देश जाति प्रधान देश है। यहाँ पर सब कुछ जाति के आधार पर होता है, धर्म के आधार पर होता है। किस तरीके से मुसलमानों को टारगेट किया जा रहा है। और मनुवादी पत्रकारों की तो अब बात ही करना छोड़ दीजिए कि मनुवादी लोग किस तरीके से मुसलमान लोगों को प्रवोक कर रहे हैं। एक मुस्लिम बुजुर्ग ने बाबरी मस्जिद पर हिंदूवादी पत्रकार को बेबाकी से जवाब देते हुए क्या पत्रकार पूछता है, आपके घर की लगी दीवार से RamMandir बन रहा है, तो वही मुस्लिम बुजुर्ग ने जवाब दिया, मेरे घर से उसे मस्जिद में चिराग जलना था, वो बाबरी मस्जिद की थी। तमाम लोग इस तरीके से प्रोवोकिंग माहौल बनाने का कोशिश कर रहे हैं, दंगाई माहौल बनाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन सोचिए मुसलमानों पर उल्टा एफआईआर हो रही है। ये तस्वीरें आपको कोई और नहीं दिखाएगा, क्योंकि टीवी अखबारों को फुर्सत नहीं है सरकार का गुणगान करने की। इसलिए मल्लिकार्जुन खड़गे ने कल असम की धरती से कहा था कि अगर आप गुलामी में जीना चाहते हैं तो भारतीय जनता पार्टी को वोट दीजिए, क्योंकि यही पार्टी है जो आपको पाषाण युग की ओर लेके जा रही है, यही है जो मनुस्मृति से इस देश को चलाना चाहती है। सोचिए, मुंबई के मीरा रोड से बड़ी खबरें आ रही हैं कि मेरे घर से कुछ ही दूरी पर मीरा रोड की ये वीडियो देखिए, डंडे और झंडे हमले से बहुत कुछ समझ में आ रहा है कि पुलिस का कहना है इसे सांप्रदायिक रंग नहीं देना चाहिए। लोग लगातार मुसलमानों के खिलाफ बयानबाजी कर रहे हैं, गोलीबारी कर रहे हैं, नारेबाजी कर रहे हैं, लेकिन इन पर कोई एफआईआर नहीं होगी, कोई कंप्लेंट नहीं होगी और कोई भी इनके खिलाफ कोई कठोर एक्शन नहीं लिया जाएगा। भगवा घूस कल रात के जेएसआर चिल्लाते हुए मिल्लत नगर अंधेरी में घुस रहे थे। मुसलमान समाज के लोगों ने इसे अच्छे से संभाला और दंगे होने से रोक दिया। सोचिए, लोग जबरन सोसाइटी में भी घुस रहे थे। तमाम तरीके की खबरें आ रही हैं कि नोएडा की सोसाइटी में भी लोग जबरन घुसकर जहां पर सांप्रदायिक माहौल बनाने का सीन क्रिएट कर रहे थे, वहां पर भी दंगे होने से लोगों ने रोका, क्योंकि अब मुसलमान समाज भी जागरूक हो रहा है, सचेत हो रहा है। हमें इस तरीके के धार्मिक जुलूस से हमेशा बचना चाहिए, क्योंकि इसमें हमारे और आपका परिवार का बच्चा है जिसके पास ना रोजगार है, ना ही शिक्षा है और ना ही उसे अपने भविष्य की चिंता है। ऐसे बच्चों को ऐसे ही सांप्रदायिक दंगों की ओर ढकेल दिया जाता है, क्योंकि सरकार को आपके धार्मिक आधार में फंसाकर आपके वोट का गलत इस्तेमाल करना है, क्योंकि आपका बच्चा डंडा और झंडा उठाने के बजाय कॉलेज यूनिवर्सिटी जाने लगेगा, हाथ में कलम पकड़ने लगेगा, किताब पकड़ने लगेगा, तो वो सरकार से सवाल करेगा, सरकार से अपने लिए रोजगार मांगेगा, सरकार से अपने लिए अच्छे स्वास्थ्य के लिए अस्पताल मांगेगा, सरकार से अपने अच्छे भविष्य की कल्पना करेगा, और जिसमें सरकार विफल हो चुकी है। क्या यही है मोदी की गारंटी? देश के प्रधानमंत्री मंचों से कहते हैं कि विकास की गारंटी मतलब मोदी का वापस आना। क्या यही है गारंटी कि देखिए धर्म की आड़ में किस तरीके से भारत का युवा हाथ में पिस्टल, डंडा और झंडा लेकर जेएसआर के नारे लगा रहा है, राम नाम को भी बदनाम कर रहा है, राम नाम के आधार पर किस तरीके के सांप्रदायिक दंगों को बढ़ावा दिया जा रहा है। क्या इस पर सरकार, प्रशासन गंभीरता से सोचेगा? इस वीडियो पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है कि मुसलमानों के प्रति नफरत फैलाने की कोशिश लगातार की जा रही है, लेकिन ऐसे लोगों पर कार्रवाई क्यों नहीं होती, जाति के आधार पे या पार्टी के आधार पे? आप लोग अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।